इस video में हम बात करेंगे भारत के 10 सबसे ज़्यादा बिकने वाले electric car ब्रांड्स के बारे में। साथ ही उनको पिछले मंथ से भी कंपेयर कर लेंगे और उनसे जुड़ी कोई लेटेस्ट अपडेट या लेटेस्ट लॉन्च की जानकारी सामने आई होगी तो वो भी आपको बता देंगे इस video में OKCAR EV YouTube channel पर। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, यहाँ पर हम electric car से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट्स आपके लिए लाते रहते हैं। शुरू करते हैं टेंथ पोजीशन पर आने वाली किया इंडिया के साथ में। सितंबर में इसके 17 यूनिट्स बिके हैं और अगस्त में 18 यूनिट्स बिके थे। किया की तरफ से केवल एक ही प्रोडक्ट अभी अवेलेबल है, किया EV सिक्स, जो साठ लाख सत्तानवे हजार रुपए की एक्स शोरूम प्राइस पर अवेलेबल है। हालांकि रेंज इसमें 700 किलोमीटर से ज़्यादा की मिल जाती है एक बार फुल चार्ज करने के बाद। वहीं दूसरी तरफ किया EV नाइन को भी लॉन्च किया जा रहा है तीन अक्टूबर को, और किया EV सिक्स का अपडेटेड वर्जन भी इस साल के अंत तक या फिर अगले साल को अनवील किया जा सकता है, जिसमें काफ़ी मेजर चेंजेस किए जाएंगे इसके लुक्स को लेकर के। नाइन पोजीशन पर वॉल्वो, 15 यूनिट्स बिके हैं सितंबर में, 29 बिके थे अगस्त में। वॉल्वो की तरफ से ये दो ऑफरिंग है भारत में और यहाँ पर इनकी रेंज तो अच्छी मिलती ही है, साथ ही साथ वॉल्वो अपनी सेफ्टी के लिए भी जाना जाता है। अगर आपका बजट 55 से पैंसठ लाख रुपए के आसपास है तो आपके लिए ये दो चॉइस हो सकती हैं। यहाँ पर इनमें आपको सेफ्टी के साथ साथ लग्जूरियस फीचर्स भी मिल जाएंगे। इसके बाद Hyundai Motor India 26 unit बिके हैं सितंबर में, 41 यूनिट्स बिके थे अगस्त में। Hyundai Motor India normally पहले टॉप पोजीशंस पर आया करता था, लेकिन अभी कोना को डिसकंटिन्यू कर दिया गया है। Hyundai Ioniq भी कोई खास सेल्स हो नहीं पा रही है। हालांकि रिसेंटली क्रेटा ईवी का इंटीरियर लीक होकर के सामने आ गया था, जहां पर इसकी ये इमेजेस सामने आई थी। इनके प्रीमियम प्रोडक्ट्स में जिस तरीके का इंटीरियर या स्टीयरिंग व्हील आता था उस तरीके का आपको देखने को मिलेगा क्रेटा ईवी के साथ में, और हो सकता है कि दिसंबर तक उसको अनवील कर दिया जाए भारत में या फिर, फिर अगले क्वार्टर में ही किया जाएगा 2025 के स्टार्टिंग के तीन मंथ्स में। फिलहाल जो आयोनिक 5 अवेलेबल है छियालीस लाख पांच हजार रुपए की प्राइस पर अवेलेबल है भारत में। सेवन पोजीशन पर मर्सिडीज बेंज, 75 यूनिट बिके हैं सितंबर में, 51 यूनिट्स बिके थे अगस्त में। मर्सिडीज की तरफ से भी एक लंबा लाइनअप है electric सेगमेंट में। यहाँ पर आपको साठ पैंसठ लाख रुपए से लेकर के तीन साढ़े तीन करोड़ तक की गाड़ी भी देखने को मिल जाती है electric में, और इसके साथ ही साथ और भी नए नए लॉन्चेस मर्सिडीज की तरफ से भी टाइम टू टाइम होते रहते हैं। सिक्स पोजीशन पर BMW, 104 यूनिट बिके हैं सितंबर में, 70 यूनिट्स बिके थे अगस्त में। BMW की तरफ से भी एक लंबा लाइनअप है भारत में। यहाँ पर भी पैंसठ सत्तर लाख रुपए से लेकर के ढाई करोड़ तक का लाइनअप देखने को आपको मिल जाता है BMW की तरफ से। फिफ्थ पोजीशन पर byd, लास्ट मंथ ये फोर्थ पोजीशन पर थी, अब ये फिफ्थ पोजीशन पर आ गई है। 161 यूनिट बिके हैं सितंबर में और 221 यूनिट बिके थे अगस्त के महीने में। byd की तरफ से तीन ऑफरिंग है भारत में। byd Atto 3 जिसकी प्राइस 25 लाख रुपए से शुरू होती है, byd seal जिसकी प्राइस 41 लाख रुपए से शुरू होती है और byd E6 जिसकी प्राइस उनतीस लाख पंद्रह हजार रुपए से शुरू होती है। अब यहाँ पर byd की तरफ से एक नया प्रोडक्ट आने वाला है या फिर byd E6 को ही अपडेट कर देंगे E7 Max के साथ में, जो काफ़ी प्रीमियम इंटीरियर और प्रीमियम फीचर्स के साथ लगभग 25 लाख रुपए के बजट में लॉन्च की जा सकती है भारत के अंदर।
और byd को जाना जाता है इनकी ब्लेड बैटरी की वजह से, जो ज़्यादा रिलायबल है, अच्छी रेंज देती है और जितनी ये क्लेम करते हैं उतनी रेंज आपको देखने को इसमें मिल जाती है। तो byd का एक नया प्रोडक्ट बहुत जल्द लॉन्च किया जाना है इसी अक्टूबर के महीने में। फोर्थ पोजीशन पर सिट्रोइन, जो कि लास्ट मंथ फिफ्थ पोजीशन पर था, अब फोर्थ पर आ गया है। तीन सौ छियासी यूनिट्स बिके हैं सितंबर में, लास्ट मंथ 162 यूनिट्स बिके थे। फिलहाल के लिए इनका एक ही प्रोडक्ट है ई सी थ्री, बारह लाख छिहत्तर हज़ार रुपये की एक्चुअल प्राइस पर अवेलेबल है और देखा जाए तो अकेला प्रोडक्ट ही काफ़ी अच्छी सेल्स कर जा रहा है। उम्मीद करते हैं सिट्रोइन की तरफ से electric के सेगमेंट में कुछ नए अपडेट्स देखने को मिल सकते हैं इस साल फेस्टिव सीजन। थर्ड पोजीशन पर महिंद्रा, 443 यूनिट बिके हैं सितंबर 2024 में, 333 बिके थे लास्ट मंथ अगस्त में। महिंद्रा की तरफ से X U V four double O market में आती है, जिस पर भारी भरकम डिस्काउंट देखने को मिला अगस्त में भी, सितंबर में भी और अक्टूबर के महीने में भी, जो कि मेन फेस्टिव सीजन है। यहाँ पर X U V four double O की प्राइस साढ़े पंद्रह लाख रुपए से शुरू होती है और यहाँ पर आपको डिस्काउंट भी देखने को मिल जा रहा है X U V four double O पर। सेकंड पोजीशन पर J S W M G motor India, electric के सेगमेंट में ये काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। 955 यूनिट बिके हैं इनके सितंबर के महीने में, लास्ट मंथ 1411 यूनिट बिके थे अगस्त में। देखा जाए तो यहाँ पर एमजी ने जो नई विंडसर ईवी को लॉन्च किया है वो काफ़ी अग्रेसिव प्राइसिंग में लॉन्च कर दिया है उसके फीचर्स को देखते हुए, क्योंकि इंटीरियर में काफ़ी प्रीमियम फीचर्स बेस मॉडल से ही मिल जाते हैं और प्राइजेस साढ़े तेरह लाख रुपए रखी गई हैं और टॉप मॉडल के लिए साढ़े पंद्रह लाख रुपए। और टॉप मॉडल में सभी मेन फीचर्स मिल जाते हैं जिनकी रिक्वायरमेंट होती है और जो एडिशनल है अपने सेगमेंट से भी ज़्यादा फीचर ऑफर कर रही है। साथ ही साथ एमजी मोटर्स ने अपनी तीनों ही कार्स के लिए बास प्रोग्राम को भी इंट्रोड्यूस कर दिया है, जिसको हम डेडिकेटेड video में डिटेल से एक्सप्लेन कर चुके हैं। हर बार की तरह इस बार भी electric सेगमेंट में नंबर वन पोजीशन पर टाटा मोटर्स, 3530 यूनिट बिके हैं सितंबर में। सेल्स डाउन हुई है अगस्त के मुकाबले सितंबर में, लेकिन देखा जाए तो यहाँ पर टाटा मोटर्स ने एक नया प्रोडक्ट ऐड किया है अपने electric लाइनअप में, जो कि है टाटा की कर्व ईवी। कर्व ईवी को आप सही से एनालाइज करोगे तो आपको पता चलेगा कि कर्व ईवी जो है अपने राइवल्स, अपने फीचर्स के हिसाब से काफ़ी अफोर्डेबल प्राइसिंग पर आ रही है। देखा जाए तो इसमें डिज़ाइन, फीचर, प्रीमियमनेस, कंफर्ट सभी चीज़ों का कॉम्बिनेशन मिल जाता है और वो भी काफ़ी अमेजिंग प्राइसेस पर। इसके अलावा Tata Nexon EV, Punch EV, Tigor EV, Tiago EV भी मार्केट में अवेलेबल हैं, इनकी प्राइसेस भी काफ़ी अफोर्डेबल हैं। उसके बावजूद भी टाटा मोटर्स ने इन पर तगड़ा डिस्काउंट ऑफर कर रखा है। साथ ही साथ फेस्टिव सीजन है तो सभी ब्रांड डिस्काउंट दे ही रहे हैं, तो यहाँ पर टाटा मोटर्स कैसे पीछे रह सकता था। नेक्सॉन ईवी पर 3 लाख से ज्यादा के बेनिफिट्स आपको देखने को मिल जा रहे हैं। इसके अलावा ये टॉप सेलिंग का जो डेटा है ये थोड़ा बहुत फ्लक्चुएट कर सकता है, यानी कुछ यूनिट ऊपर नीचे हो सकते हैं, लेकिन इनकी जो पोजीशन है उस पर कोई चेंज नहीं आएगा। फिलहाल इस video के लिए तो बस इतना ही। Thank you for watching.